हर साल काफ़ी बच्चे SBI PO बनने का ख्वाब रखते हैं। अगर इस साल आप भी इनकी रेस में हो तो ये वीडियो आपके लिए है। SBI यानी State Bank of India, PO यानी प्रोबेशनरी ऑफिसर, यानी SBI PO की रिक्रूटमेंट कुछ ही दिनों में आने वाली है। तो चलिए जान लेते हैं SBI PO बनने के लिए आपके पास क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, आ, यानी आपकी एज लिमिट क्या हो और क्वालिफिकेशन क्या हो तो आप SBI PO के लिए अप्लाई कर सकते हो। और SBI में लिमिटेड नंबर ऑफ चांसेस है तो आपको कितने चांसेस मिले, मिलते हैं इस वीडियो में इसकी चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एसेंशियल एकेडमिक क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं, यानी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। यहाँ पे साफ शब्दों में लिखा है graduation in any discipline from a recognised university. कहने का तात्पर्य यह है कि आपके पास ग्रेजुएशन हो, आपने ग्रेजुएशन किया हुआ होना चाहिए। डिसिप्लिन कोई भी हो तो चलेगा, यानी आपने कोई भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन किया हो तो चल जाएगा, परंतु ये जो ग्रेजुएशन किया है वो रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से होना चाहिए, यानी सरकार मान्य यूनिवर्सिटी से होना चाहिए, फर्जी यूनिवर्सिटी वाला नहीं चलेगा। अन्यथा और करके लिखा है any equivalent qualification recognised as such by central government, यानी आपके इसके ऑब्लिक में कोई इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन है, इसके ग्रेजुएशन के समकक्ष क्वालिफिकेशन है और सेंट्रल गवर्नमेंट की नज़रिए से वो ग्रेजुएशन के समकक्ष आ सकता है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे आपके सवालों के जवाब मैं दे देता हूँ। सिंपल है क्वालिफिकेशन एजुकेशन कि आपने ग्रेजुएशन किया हुआ होना चाहिए या तो उसके इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट के नज़रिए से इक्विवेलेंट हो, ठीक है। अब कुछ लोग बोलते हैं कि सर परसेंटेज क्राइटेरिया, तो यहाँ पे कोई परसेंटेज क्राइटेरिया अभी तक आज तक नहीं आया है, इन फ्यूचर आएगा तो हम अपडेट कर देंगे अपने चैनल पे। दूसरा सवाल, सर क्या हमारे बैकलॉग लगी है, यानी आ, हमें एटीकेटी आई है, हमने उसको बाद में सॉल्व किया है, तो आप अप्लाई कर सकते हो? तो जी हाँ, बिल्कुल आप निश्चिंत हो जाइए, ऐसा यहाँ पे कहीं पे भी नहीं लिखा है कि आपने आपके सेमेस्टर में आ, सभी सेमेस्टर सभी पेपर्स आपने वन ट्रायल में पास किए होने चाहिए, ठीक है। तो आप अप्लाई कर सकते हो अगर आपके बैकलॉग लगे हैं इन पास्ट और आपने उसके बाद में क्लियर किया है, ठीक है। कंडीशन ये है कि बैकलॉग क्लियर्ड होने चाहिए, आप ग्रेजुएट होने चाहिए। तीसरा सवाल कि सर मेरा ग्रेजुएशन में ड्रॉप है, यानी मैंने दो साल पढ़ाई लगातार की, तीसरे साल कोई बीमारी या अन्य कोई कारण की वजह से मैं एक साल कॉलेज नहीं जा पाया, तो क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ? जी हाँ, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। आपने अंत में ग्रेजुएशन कंप्लीट किया हुआ होना चाहिए, फिर वो मैटर नहीं करता कि आपने बीच में गैप लिया है या फिर आपके बैकलॉग लगे थे और आपने उसको बाद में क्लियर किया है या फिर आपके परसेंटेज पासिंग मार्क्स के करीब है। यहाँ पे कोई मैटर नहीं करता। SBI यही कहता है कि आप ग्रेजुएट होने चाहिए, कोई भी स्ट्रीम से ग्रेजुएट हो तो चलेगा।
अब नेक्स्ट सवाल, काफी लोगों का ये सवाल होता है कि सर क्या हम फाइनल ईयर या सेमेस्टर में हैं तो हम अप्लाई कर सकते हैं। उनके लिए लिखा है, ध्यान से पढ़ना, ध्यान देना, क्योंकि ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। Those who are in final year और सेमेस्टर ऑफ their graduation, जो लोग अपने ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में हैं या तो लास्ट सेमेस्टर में हैं, उनके लिए मे ऑल्सो अप्लाई, यानी वो लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बट यहां तक नहीं है, आगे पढ़ना बहुत जरूरी है। Provisionally subject to the condition that, condition लगा के रखी है, if called for interview, यानी वो कैंडिडेट जो फाइनल ईयर या सेमेस्टर में है उसके ग्रेजुएशन के, वो अगर सिलेक्ट होता है और उसको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है तो उनको प्रोड्यूस करना रहेगा प्रूफ कि उन्होंने एग्जाम पास कर दी है अपने ग्रेजुएशन की। यहाँ पे डेट दी जाएगी उस डेट से पहले। साफ शब्दों में इन्होंने लिखा है कि आपको अलाउ तो कर दिया कि अगर आप फाइनल ईयर या सेमेस्टर में हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, परंतु कंडीशन बड़ी अच्छे से लगा दी गई है कि यहाँ पे जो डेट मेंशन होगी उससे पहले आपका ग्रेजुएशन का फाइनल रिजल्ट आ चुका होना चाहिए, डिक्लेयर हो चुका होना चाहिए। आपको कोई भी एक प्रूफ दिखाना रहेगा, चाहे वो ऑनलाइन रिजल्ट डिक्लेयर हुआ हो या फिर आपके पास सर्टिफिकेट आ चुका हो, परंतु आपको ये दिखाना रहेगा कि इंटरव्यू देते समय आप ग्रेजुएट हो चुके हो। मेरे ख्याल से आपको पॉइंट क्लियर हो चुका होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट रहता है आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो, पूछ सकते हो, ठीक है। या फिर इंस्टाग्राम पे पेज है मेरा I B P S underscore Guruji करके, आप वहाँ भी मुझे क्वेश्चन कर सकते हो, मैं आपका क्वेश्चन के लिए वेट करूंगा। चलिए दूसरी बात कर लेते हैं एज लिमिट। एज लिमिट की बात करें तो 21 से 30 साल, यानी कैंडिडेट जो अप्लाई करने वाला है वो 21 साल से कम का ना हो और 30 साल से ज़्यादा का ना हो, ठीक है। दूसरी चीज़ होती है यहाँ पे एज रिलैक्सेशन, यानी जो कम्युनिटी में आते हैं कास्ट वाइज उनको एज रिलैक्सेशन भी मिलता है। रिलैक्सेशन का मतलब होता है छूट छाट, यानी जो मिनिमम एज लिमिट 21 साल है वो तो उतनी ही रहेगी, परंतु मैक्सिमम एज लिमिट 30 इयर्स है, वहाँ पे एक्सटेंशन मिल सकता है। जैसे कि यहाँ पे एससी और एसटी कैटेगरी के लिए 5 साल का एक्सटेंशन है, यानी एससी एसटी वाले कैंडिडेट 35 साल तक ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। परंतु यहाँ पे भी एक कंडीशन है जो हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे, ठीक है। ओबीसी कैटेगरी जो नॉन क्रिमिनल में आते हैं उनके लिए ही 3 साल का रिलैक्सेशन मिलता है, यानी वो लोग 33 साल तक दे सकते हैं। पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटीज यानी PWBD, उसमें भी अगर SC ST है तो 15 साल का रिलैक्सेशन, OBC है तो 13 साल का रिलैक्सेशन और जनरल EWS है तो 10 साल का रिलैक्सेशन।
ठीक है। और एक्स सर्विसमैन और वगैरह वगैरह वालों के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन। इन शॉर्ट अगर बात करें तो एज लिमिट 21 साल से 30 साल है और एससी के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन, ओबीसी के लिए 3 साल का रिलैक्सेशन और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 10 इयर्स का रिलैक्सेशन। क्लियर है? एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हो गया और एज लिमिट हो गया। तो ये दोनों मेन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यानी अगर आप इक्कीस, इक्कीस से 30 साल के बीच में हो और आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री है तो आप अप्लाई कर सकते हो SBI PO के लिए, आपको कोई रोक नहीं सकता। अब बात करते हैं एक थर्ड पॉइंट की कि हाँ, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो इतना ही है, परंतु एक थर्ड क्राइटेरिया है जो इनडायरेक्टली यहाँ पे इम्पैक्ट करता है और वो है नंबर ऑफ चांसेस। यानी आप ऐसा नहीं है कि SBI की एग्जाम, SBI PO की एग्जाम आप अनलिमिटेड नंबर ऑफ टाइम्स दे सकते हो। अनलिमिटेड के लिए कुछ ही लोग हैं। जैसे कि अगर आप जनरल और economically weaker section EWS section में आते हो तो आप मैक्सिमम 4 टाइम्स ये एग्जाम दे सकते हो। 4 एग्जाम के बाद, 4 अटेम्प्ट के बाद आप 5th attempt नहीं दे पाओगे, आप इनएलिजिबल हो जाओगे, ठीक है, आप एलिजिबल नहीं रहेंगे। क्लियर है? ठीक है। आगे क्या है, जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में अगर आप पर्सन विथ डिसेबिलिटी हो तो आपको 7 अटेम्प्ट ही मिलेंगे, 7 से ज़्यादा अटेम्प्ट यानी 8वां अटेम्प्ट आपको नहीं मिलेगा, उसके बाद आप एलिजिबल नहीं रहेंगे। ओबीसी को 7 अटेम्प्ट मिलेंगे और ओबीसी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को भी 7 अटेम्प्ट मिलेंगे, यानी इन तीनों को 7 अटेम्प्ट मिलेंगे और जनरल वालों को 4 अटेम्प्ट मिलेंगे। और एसटी एससी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, वो लोग जितनी बार चाहे उतनी बार दे सकते हैं उनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल होने टाइम तक, ठीक है। फिर ऐसा नहीं है कि कब कितनी भी बार देते रहो। अब यहाँ पे बात आती है दो चीज़ की। 2015 में क्या हुआ, 2015 में 2015 में SBI ने प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन का नोट, अ, मतलब एक फेज और ऐड कर दिया। सबसे पहले क्या होता, 2015 से पहले की बात करें 2014 में या फिर 13 से लेके, मतलब 11 से लो, 13 से लो, 14 में, तो यहाँ पे क्या होता था, यहाँ पे एक ही एग्जाम होती थी मेन एग्जाम और फिर इंटरव्यू होता था। 2015 के बाद प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन आई, उसके बाद मेन एग्जाम होती है और उसके बाद इंटरव्यू होता है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रश्न ये आता है कि काउंट काउंट कैसे करना है। यहाँ पे प्रश्न ये है कि काउंट की काउंटिंग कैसे होगी। तो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में अगर आप अपीयर हुए हो और आप मेंस के लिए क्वालिफाई नहीं हुए हो तो आपका काउंट गिना नहीं जाएगा।
तो ये 15 के बाद की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अगर आपने मेन एग्जाम दी हो तभी आपका काउंट गिना जाएगा। अब आप प्रीलिम से क्वालिफाई होके मेन में गए हो और मेन एग्जाम में अपीयर ना हुए हो तो भी आपका काउंट काउंट हो जाएगा, और अगर आपने मेंस एग्जाम देने गए हो तो भी काउंट काउंट होगा। और अगर 15 से पहले आपने कोई एग्जाम दी है तो तब तो एक ही एग्जाम थी, तो सीधी सी बात है कि आपका अटेम्प्ट काउंट होगा। बट 15 के बाद की बात है, 15 और 15 के बाद की बात है, तो अगर आप प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन क्वालिफाई करते हो तो ही आपका अटेम्प्ट काउंट होगा। अगर आप प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में क्वालिफाई नहीं कर पाते हो तो आपका अटेम्प्ट काउंट नहीं होगा। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे क्लियर है। एक एग्जाम्पल दे देता हूँ, जैसे कि मैंने 2015 में एग्ज़ाम दिया, मैं प्रिलिमिनरी क्वालिफाई ही नहीं कर पाया, तो मेरा अटेम्प्ट काउंट नहीं होगा। 2016 में मैंने एग्ज़ाम दिया, मैं प्रिलिमिनरी क्वालिफाई कर गया, मेंस भी क्वालिफाई कर गया और इंटरव्यू में मेरा नहीं होगा, तो मेरा अटेम्प्ट यहाँ पे काउंट होगा। मैंने 2014 में भी एग्ज़ाम दी थी तो मेरा वो भी अटेम्प्ट काउंट होगा। मैंने 2018 में 17 में एग्ज़ाम दी, प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में मैंने आ, मैं पास हो गया, बट मेन एग्जामिनेशन मेडिकल की वजह से मैं नहीं जा पाया, तो भी मेरा अटेम्प्ट काउंट होगा। इन शॉर्ट ये एग्जाम्पल्स आपको क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे आपका ये फैक्टर भी मैटर करता है कि आप एलिजिबल हो कि नहीं हो। मेरे ख्याल से मैंने आपके सारे डाउट क्लियर कर दिए हैं। अगर आपको फिर भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है। अगर आपने हमारे इंस्टाग्राम पेज को अभी तक फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाके उसको फॉलो कर लो, क्योंकि वहाँ पे मैं होता हूँ most of the time online और आप कोई भी सवाल पूछते हो तो मैं उसका सॉल्यूशन दे देता हूँ। टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लेना, उसका नाम भी Ibps Guruji है, मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं आपके लिए नया वीडियो अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन सीधा मिल जाए।